नमस्कार दोस्तों, फर्स्ट ग्रेड में जो साइंस का पोर्शन है उसको हम छोटे छोटे वीडियो के अंदर, यानी जैसे आपकी टॉपिक है कार्बन और उसके यौगिक, ये पूरा टॉपिक ना करवा के इस टॉपिक के अंदर एनसीईआरटी में जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं करवाने जा रहा हूँ। और किस हिसाब से, जो आर्ट्स के स्टूडेंट है उस हिसाब से। भाई आर्ट्स वालों को यही रहता है कि यार पाँच में से अपन की कहीं ना कहीं तीन तो सही हो जाए, तो कैसे भी रट रटवा के वो चीज़ें मैं करवा दूँ जो मतलब आपको कॉन्फिडेंस भी दे, जिससे आपको ये लगे कि यार अगर आ गई एग्जाम के अंदर तो अपना सही होगा। अब जैसे कार्बन और उसके यौगिक है, तो इस चैप्टर के अंदर एक ये जो छोटी सी सारणी दे रखी है उसके महत्वपूर्ण यौगिकों की, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये। ये चार यौगिक हैं, लेकिन इनसे एक बार तो क्वेश्चन आपके फर्स्ट ग्रेड में आ चुका है कि इनमें से किसका गलनांक सबसे ज़्यादा होता है। तो अपन इस सारणी को आज याद भी करेंगे और आर्ट्स वाले स्टूडेंट कान खोल के सुन लो, इसमें से क्वेश्चन को आप गलत नहीं करना है। क्वेश्चन फिर से आ सकता है, अपन उम्मीद ये क्यों लगाएँ कि भाई दोबारा नहीं आएगा, हो सकता है इस बार जो है क्वथनांक का पूछ ले, सबसे कम वाला पूछ ले, या आरोही अवरोही क्रम में पूछ ले। तो अपने को आज की क्लास से एक क्वेश्चन निकालना है और ये सारणी अपन को याद करनी है, सीधी सी बात है। दूसरी बात, आपके जच्चे तो ही क्लास देखें, टाइम खराब करने की कतई ज़रूरत को नहीं, सीधी बात है। जिसको ये लगता है कि यार इस टॉपिक को मुझे बहुत गहराई से पढ़ना है, पीएचडी करनी है, यूट्यूब खोलो, हज़ारों वीडियो पढ़े, देखो अच्छे से दिमाग लगाओ और पीएचडी करो। लेकिन जिसको ये लगता है कि साइंस का पोर्शन बहुत टफ है, कैसे अपन पाँच में से तीन चार का परसेंट जो है वो हाथ लगा पाए, तो ये वीडियो देख लेना। अलग से प्लेलिस्ट बनाऊंगा, जैसे ये टॉपिक आपके डाल रखा है, इस टॉपिक में एनसीईआरटी में जो जान डालने वाली चीज़ें होंगी छोटे छोटे वीडियो के माध्यम से मैं करवा दूंगा। आज तो क्लास पहली है इसलिए थोड़ी ज़्यादा बातें हो रही हैं, बाकी क्लास में अपन नो किसी प्रकार की किसी प्रकार की बातें नहीं करेंगे। कार्बन और उसके यौगिक, कार्बन आप सब लोगों को पता है कि भाई प्रकृति में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसके अंदर कार्बन नहीं है, बड़ा चंचल तत्व है। और एक आवारा तत्व भी होता है हाइड्रोजन, आवारा तत्व है, हर किसी के साथ भी जुड़ जाता है, लेकिन कार्बन बड़ा चंचल है, इसकी मिलती नहीं है। संयोजी कोश में चार इलेक्ट्रॉन होने की वजह से मज़े में ही है ना। तो इसके यौगिक चार महत्वपूर्ण हैं, सहसंयोजक प्रकृति यौगिकों में पाई जाती है। और चारों यौगिकों के पहले हम कवत गलनांक याद करेंगे, उसके बाद क्वथनांक याद करेंगे, सीधी सी बात। अच्छा, थोड़ा सा मैं ये बता दूं कि ये गलनांक और क्वथनांक होते क्या हैं, थोड़ा सा बता दूं, कईयों को नहीं पता होगा और साइंस वालों को पता है कि यार ये क्या करवा रहा है, मत देखो यार आपको आता है, छोड़ दो। गलनांक और क्वथनांक, देखो के लिखा है, इसका मतलब केल्विन, इसका मतलब कहीं ना कहीं तापमान, तापमान वाली चीज़ें, हाँ तापमान वाली चीज़ें तो हैं। जैसे ये है आपकी बर्फ़, बर्फ़ ठीक है, इस बर्फ़ को अपन ने बाहर रख दिया, थोड़ी देर बाद बाद क्या हो जाएगी भाई, द्रव में आ जाएगी, सिंपल सी बात है, तापमान लेगी, तापमान लेगी, नहीं गर्म होगी तो ये द्रव में आ जाएगी। आप भाई जी यहाँ द्रव के अंदर, यहाँ फिर से आप गर्म कर रहे हो स्टोव के अंदर, तो ये द्रव क्या हो जाएगा, धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ये वाष्प बनना स्टार्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है, द्रव से जो है धुआं निकलेगा, है ना, एक प्रकार से। कई कहते हैं ना कि भाई तेरे अंदर इतना तापमान दूँगी तेरा धुआँ धुआँ हो जाए, तो इस द्रव्य की क्या हो जाएगी, वाष्प बनने लग जाए। अच्छा, बर्फ से द्रव्य बना, ये तो क्या है आपका एक प्रकार से गलनांक, मेल्ट हो गई, गलनांक गल गई भाई, बर्फ जो है वो बाहर रखते ही गल गई, ये तो गलनांक है। अब इस द्रव्य को अपन ने और गर्म किया तो ये वाष्प बनने लगी, वो आपका क्वथनांक है, वो आपका क्या है, क्वथनांक। ये हो गया आपका गलनांक और क्वथनांक शॉर्ट में। अच्छा, इसका मतलब तो गुरुजी ये हुआ कि ये जितने भी यौगिक दे रखे हैं, जितने भी यौगिक दे रखे हैं, यौगिक का मतलब क्या होता है ये तो आप समझ गए। जैसे कार्बन का टॉपिक है, कार्बन किसी अन्य कोई परमाणु अणु के साथ जुड़ता है तो वो यौगिक बन जाता है। जैसे कार्बन का सिंबल सी होता है, अब यहाँ देखो एच से भी जुड़ रहा है, हाइड्रोजन से भी, ओ से भी जुड़ रहा है ना, सी एल से भी जुड़ रहा है, इसका मतलब ये जुड़ के यौगिक बन गया, और यौगिक बन गया तो कहीं ना कहीं मानव जीवन में काम आएगा, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं तो काम आएगा ही आएगा, और आएगा तो आज अपन को पढ़ना पड़ रहा है। तो एसिटिक अम्ल पहला क्या है, एसिटिक अम्ल। अच्छा, एक चीज़ मैं क्या बता रहा था भूल गया बीच के अंदर, बीच में दूसरी बात आने की वजह से, चलो कोई बात नहीं। एसिटिक अम्ल, इसको एथेनॉइक अम्ल भी कहते हैं। तो देखो इसके सूत्र को कैसे याद करोगे, देखो आज वाली क्लास में डबल ओ एक में ही आ रहा है। देखो अपन तो ऐसे ही चल रहे हैं कि भाई इन चारों में से ही पूछेगा, अपन ज़्यादा पे जा, जाएँ क्यों, ज़्यादा कई और सूत्र है जिनमें भी डबल ओ आता है, तो अपन तो आज वाली क्लास से ही अपन लिंक करेंगे। तो इस क्लास के अंदर डबल ओ देखो किसी और में है क्या नहीं है, इसमें एक ही ओ है, बाकी किसी में ओ नहीं है। इसका मतलब जिसमें दो ओ आ रहे हैं वो क्या है, एसिटिक अम्ल है, वो एसिटिक अम्ल है। और इसका गलनांक और क्वथनांक ये क्या होते हैं, सबसे ज़्यादा होते हैं, सबसे ज़्यादा होते हैं। अब आप सवाल करोगे भाई कोई चीज़ गल रही है, भाई गलना का मतलब मेल्ट हो रही है, पिघल रही है, इसका मतलब तो ये सभी जो हैं वो कहीं ना कहीं ठोस रूप में होगी, ये आपका सवाल हो सकता है छोटा सा। हाँ देखो ये तीनों जो है ना वो द्रव हैं, लिक्विड फॉर्म में होती हैं, और मीथेन ये तो आपको पता है मार्स गैस गैस होती है, है ना। लेकिन इसको इतना कम टेम्परेचर दिया जाए, बहुत ही कम टेम्परेचर देंगे तो ये लिक्विड वाली चीज़ें किस में आ जाएंगी, ये ठोस के अंदर आ जाएंगी, ठोस के अंदर आ जाएंगे। जैसे ये देखो मैं एक चित्र भी लेके आया हूँ, इस बोतल के अंदर क्या है, एसिटिक अम्ल है, सिरका जिसको हम कहते हैं, दही के अंदर जो खट्टी चीज़ें उनमें ये पाया जाता है। लेकिन आप इसका धुआं निकालोगे, धुआं का मतलब इसको कम, बहुत कम ज़्यादा, बहुत ही कम जब आप इसको करोगे कम टेम्परेचर के अंदर, तो ये इस फॉर्म में आ जाएगी, इस फॉर्म में। इसका मतलब ये क्या हो गई, ठोस हो गई, और ठोस हो गई तो अपन क्या करेंगे, गलनांक करेंगे, गलनांक करेंगे तो सबसे ज़्यादा गलनांक किसका होगा, एसिटिक अम्ल का होता है, 290 केल्विन और तीन सौ इक्यानवे केल्विन। भाई जी ये केल्विन याद नहीं करना है, ये करोगे तो और चीज़ें भूल जाओगे। ये दो सौ नब्बे तीन सौ इक्यानवे राम कथा और ही है, अपन को ना तो एक सौ छप्पन से मतलब ना नब्बे से मतलब, अपन को तो इतना ही मतलब है कि एसिटिक अम्ल का गलनांक सबसे ज़्यादा होता है, क्वथनांक भी सबसे ज़्यादा होता है, बात खत्म। अच्छा अब मेरे को एक बात बताओगे गुरुजी, ये आपने ये कहा कि मीथेन इन सब में क्या है, गैस है। अच्छा गैस को आप गर्म करोगे जब ज़्यादा टाइम लगेगा, या फिर किसी ठोस को ज़्यादा गर्म करोगे तब पिघलने में ज़्यादा टाइम लगेगा या वाष्प बनने में ज़्यादा टाइम, आप कहोगे गैस को। इसका मतलब सबसे कम गलनांक और क्वथनांक किसका होगा, सबसे कम और गलनांक और क्वथनांक किसका होगा, मीथेन का होगा। अपन ने दो चीज़ें पढ़ ली, प्रश्न सीधा आ सकता है, निम्न में से किसका क्वथनांक सबसे कम होता है? ऑप्शन में मीथेन हो तो समझ जाना गैस है, गैस है तो गैस कर दो, धुआं निकाल दो, इसका सबसे कम होगा, गलनांक भी कम होगा और क्वथनांक भी सबसे ज़्यादा। और आपसे प्रश्न ये आ जाए कि निम्न में से किसका गलनांक ज़्यादा होगा, किसका क्वथनांक ज़्यादा होगा, तब सीधा मार के आना, डबल ओ वाला ढूंढ लो और ये रहा एसिटिक अम्ल, एथेनॉइक अम्ल, बात खत्म। अब आपके दो रहे हैं, अब आपके दो रहे हैं कौन कौन से, एक तो रहा है क्लोरोफॉर्म और एक रहा है एथेनॉल। इस गलनांक वाली चीज़ में तो कहीं दिक्कत नहीं आएगी, जैसे लिखा है वैसे ही होगा, क्योंकि देखोगे आप 209 केल्विन, 156 केल्विन, इसका मतलब एथेनॉल का जो गलनांक है वो एसिटिक अम्ल से कम है और एथेनॉल का जो गलनांक है वो किससे कम है, वो आपका क्लोरोफॉर्म से जो है कम है। इसमें तो कहीं दिक्कत नहीं है, जैसे लिखा है वैसे ही इसका जो है, जैसे मैं इसको ऐसे कर दूं तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे ज़्यादा गलनांक जो है वो एसिटिक अम्ल का है, सबसे कम किसका है, मीथेन का है। याद कैसे रखेंगे, थोड़ा थोड़ा सूत्र देखें तो देखो क्लोरोफॉर्म में यहाँ कल क्लोरोफॉर्म सी एल कल जैसी आ रही है ना, कहीं ओ तो नहीं आ रहा है, तो कल क्लोरोफॉर्म तीन आ रहा है लास्ट में। और क्लोरोफॉर्म का आप दैनिक जीवन में देखोगे तो एक प्रकार से जैसे हॉस्पिटल हो गई या फिल्में हो गई, तो उसके अंदर किसी को बेहोश करना है थोड़े से टाइम के लिए, तब ये यूज की जाती है। तो बेहोश करते ही आपको पता है जयराम जी की हो जाती है, तीन बार राम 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 होती है, है ना। तो ये देखो तीन, क्लोरोफॉर्म में तीन आ रहा है। और एथेनॉल, एथेनॉल भी यौगिक महत्वपूर्ण यौगिक है। आप एथेनॉल का आप देखोगे एक प्रकार से एल्कोहल का इसमें थोड़ा सा देखोगे तो पेट्रोल आपने देखा होगा, ये क्या होता है कि धुएं जो होता है कोई अपने वायुमंडल को दूषित करता है, प्रदूषित करता है, तो उसको कम करने के लिए किया जाता है। तो पेट्रोल जैसे गाड़ियों से धुआं निकलता है तो पेट्रोल के अंदर एथेनॉल को मिलाया जाता है, आप स्मेल करके भी देख लेना, जिससे थोड़ा सा जो है वायुमंडल में प्रदूषित कम होता है। तो एथेनॉल का सूत्र भी क्या होता है, C S three C S two O H, last में ओ एच आ रहा ना, तो एथेनॉल ओल। तो ये गलनांक वाला मेरे ख्याल से याद हो गया होगा। अब क्वथनांक के अंदर क्या करना है, क्वथनांक के अंदर इतना ही करना है कि ये धुआं वाला है ना, ये धुआं वाला तो देखो दो नंबर पे जाएगा, और ये बेहोश करने वाला है ना सी एल तीन आ रहा है तो ये तीन नंबर पे आ जाएगा, बस इतना ही फर्क है। मैं ये कह दूं कि भाई क्वथनांक है वो सबसे ज़्यादा किसका होगा, तो एसिटिक अम्ल का। अच्छा दो नंबर पे क्वथनांक किसका नाम आएगा, तो एथेनॉल का आएगा। तीन नंबर पे किसका आएगा, तो क्लोरोफॉर्म का आएगा, और लास्ट में किसका आएगा, आपका मीथेन का आएगा। इतनी राम कथा गाई है और इससे थोड़ा थोड़ा याद हो जाना चाहिए भाई, सीधी सी बात यह है, वरना मैं एक मिनट में भी इसको समझा देता भाई ये ये है। इतनी राम कथा गाने का मतलब है कि चारों यौगिकों के नाम ऑप्शन में मिले तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि यार ये कहाँ से आ गई, कहने का मतलब ये है। अब देखो ये वाला गलनांक की बात करें तो देखो सबसे ज़्यादा किसका है गलनांक, C W H, C S three C W H. सबसे कम किसका है, सी एच फोर का। गलनांक में बाद में बात करें क्वथनांक की तो देखो सबसे ज़्यादा C S three C W H, उसी का एसिटिक एसिड का, और उसके बाद किसका कम है, सी एच फोर का। अच्छा तीन नंबर पे C H C L three होगा ये वाला, इसका मतलब ये क्या है, ये आपका क्वथनांक के अंदर ये तीन नंबर पे आएगा, बाकी ये वाला जो है वो आ जाएगा एथेनॉल दो नंबर पे। और इसमें चर्चा करें गलनांक में तो इसमें तो यही रहेगा क्लोरोफॉर्म, इसके बाद एथेनॉल और इसके बाद आपका मीथेन।
एक बार मैंने पढ़ा है, एक बार आप प्रयास कर लेना और थोड़ा थोड़ा आप इस वीडियो को स्पीड में भी देख लोगे, बड़ा हो गया आज तो ज़्यादा बातें हो गई, बाकी कल इसको थोड़ा सा कम कर देंगे। मेरा उद्देश्य ये था कि इस सारणी से अब की बार प्रश्न आ जाए तो गलत नहीं होना चाहिए किसी भी हाल में। गलनांक क्वथनांक का ये क्रम आरोही अवरोही याद कर लेना। कोशिश मैंने पूरी की है कि आपको थोड़ा बहुत चीज़ें समझ में आ जाएँ, थोड़ा बहुत ये यौगिक कहीं ना कहीं दिमाग में छप जाएँ। केवल आर्ट्स के स्टूडेंट्स से को ध्यान में रखते हुए ये चीज़ें मैंने अपलोड की हैं, अपलोड कर रहा हूँ ताकि आपको थोड़ी सी दिक्कत ना हो। बाकी ये एक मिनट का टॉपिक है, एक सेकंड लगता है इसको समझने में। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करना भाई सारे के सारे, तभी मेरे को लगेगा कि हाँ यार दोबारा इस टॉपिक में कहीं और जान डालने वाली चीज़ें हैं वो भी मैं आपके सामने लेके आऊँगा। बाकी मैं तो पूरा प्रयास करूँगा। कार्बन और उसके यौगिक में अगला पॉइंट सबसे महत्वपूर्ण कौन सा है, किताब मेरे पास पड़ी है और मैं कोशिश करूँगा उसको शॉर्ट में आसान शब्दों में आपको समझा पाऊँ। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, have a nice day, bye bye, take care.